हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका ऑनलाइन क्लासेस में। और आज ऑनलाइन क्लासेस के सीरीज़ में हम class twelfth geography part two के अंतर्गत लेसन एट निर्माण उद्योग के अध्याय का विस्तृत अध्ययन करेंगे। निर्माण उद्योग, जैसा कि आपको पता है बच्चों, यह एक द्वितीय क्रिया है। निर्माण उद्योग में कृषि उत्पाद या अन्य प्राथमिक सेक्टर से प्राप्त वस्तुओं को उनका रूप बदलकर और उनका मूल्य परक उपयोग हेतु लाने के लिए जो प्रक्रिया है, वह निर्माण उद्योग के अंतर्गत ही आती है। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस उद्योग, इस निर्माण उद्योग अध्याय में हमें क्या-क्या पढ़ना है। इस अध्याय में बच्चों हम देखेंगे कि उद्योग क्या है, उद्योगों के प्रकार क्या है और किसी भी उद्योग को स्थापित करने के लिए कौन-कौन सी भौगोलिक परिस्थितियाँ आवश्यक हैं और इसके अलावा मुख्य उद्योग कौन-कौन से हैं। तो इतने बिंदुओं पर आज हम चर्चा करेंगे। तो देखते हैं इस अध्याय में बच्चों, शुरू करते हैं। देखिए, जैसा कि इसमें जो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है आपको सिर्फ उतना ही बताया जाएगा, ज़्यादा आपको प्रेशर में नहीं रहना है कि अध्याय बहुत बड़ा है तो कैसे करेंगे, लेकिन आपको कोशिश की जा रही है कि आपको जितना ही आपके लिए आवश्यक है उतना ही बताया जाए और आपको आसान तरीके से समझाया जा सके। तो देखिए, शुरू में क्या लिखा है, आप खुद उसको ध्यान से देखें। हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए विविध प्रकार की वस्तुओं का उपयोग करते हैं, जैसे कृषि उत्पाद जैसे गेहूं, धान आदि को हमारे उपयोग करने से पहले आटा चावल के रूप में तैयार किया जाता है। भूमिका है बच्चों, आप इसे ध्यान से देखें तभी आप अध्याय में प्रवेश कर सकते हैं। लेकिन रोटी चावल के अतिरिक्त हमें कपड़ों, पुस्तकों, पंखों, कारों और दवाइयों की भी आवश्यकता होती है। हमारी जो मूलभूत आवश्यकता क्या है बच्चों, वह है रोटी, कपड़ा और मकान। लेकिन इन सब के अतिरिक्त भी हमारी कुछ आवश्यकताएँ हैं जिनको हमें आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कहीं ना कहीं किसी उद्योगों पर डिपेंड रहना पड़ता है, औद्योगिक इकाइयों पर निर्भर रहना पड़ता है, जो कि उद्योगों के निर्माण से ही संभव है। आधुनिक समय में जो अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुके हैं उद्योग, ये उद्योग धंधे एक बड़ी संख्या में श्रमिकों को रोजगार भी प्रदान करते हैं और कुल राष्ट्रीय संपत्ति आय में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। तो जैसा कि आपको पता लगा कि जो उद्योग हैं ये हमारी अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और इससे बहुत सारे लोगों को, बहुत से लोगों को रोज़गार की आमदनी की प्राप्ति होती है और जिससे हमारे राष्ट्रीय संपत्ति और आय में महत्वपूर्ण योगदान मिलता है। अब आइए देखते हैं उद्योगों के प्रकार। उद्योगों को बच्चों बहुत सारे वर्गों में विभाजित किया गया है और इनके विभाजन के कई आधार हैं। जैसे इसमें देखिए आकार, पूंजी निवेश और श्रम शक्ति के आधार पर उद्योगों को वृहत, मध्यम, लघु और कुटीर उद्योगों में वर्गीकृत किया गया है। दूसरा, स्वामित्व के आधार पर उद्योग सार्वजनिक सेक्टर, व्यक्तिगत सेक्टर, मिश्रित और सहकारी सेक्टर में विभाजित किया गया। सार्वजनिक सेक्टर उद्योग सरकार द्वारा नियंत्रित कंपनियाँ या निगम है, अर्थात सार्वजनिक जो सेक्टर के उद्योग हैं इनमें सरकार का प्रतिनिधित्व रहता है और सार्वजनिक सेक्टर में सामान्यतः सामरिक और राष्ट्रीय महत्व के उद्योग धंधे आते हैं। उद्योगों का वर्गीकरण उनके उत्पादों के उपयोग के आधार पर भी किया गया है, जैसे मूल पदार्थ उद्योग, पूंजी पदार्थ उद्योग और मध्यवर्ती पदार्थ उद्योग और अंत में उपभोक्ता पदार्थ उद्योग। इसके अलावा देखिए, उद्योगों द्वारा प्रयुक्त किए जाने वाले कच्चे माल के आधार पर इनका वर्गीकरण किया गया है और इनके अनुसार कृषि आधारित उद्योग, वन आधारित उद्योग, खनिज आधारित उद्योग, उद्योगों द्वारा निर्मित कच्चे माल पर आधारित उद्योग। अर्थात ये जो वर्गीकरण है यह कच्चे माल के आधार पर, अगर कच्चा माल हमें कृषि पर डिपेंड होकर मिलता है तो ये कैसा उद्योग होगा? कृषि आधारित उद्योग। अगर वनों के माध्यम से हमें कच्चे माल की प्राप्ति होती है तो ये होगा वन आधारित उद्योग। इसी प्रकार से खनिज आधारित और उद्योगों द्वारा निर्मित कच्चे माल पर आधारित उद्योग। इसके अलावा उद्योगों का दूसरा प्रचलित जो वर्गीकरण है वह निर्मित उत्पादों की प्रकृति पर आधारित है और यह आठ प्रकार के उद्योग हैं। पहला, धातुकर्म उद्योग, यांत्रिकी, यांत्रिक इंजीनियरिंग उद्योग और रासायनिक संबद्ध उद्योग, वस्त्र उद्योग, खाद्य संसाधन उद्योग, विद्युत उत्पादन उद्योग, इलेक्ट्रॉनिक और संचार उद्योग। यह जो है निर्मित उत्पादों की प्रकृति के आधार पर वर्गीकरण आपको बताया गया। और अब देखते हैं उद्योगों की स्थिति। उद्योगों की स्थिति बच्चे, उद्योगों की स्थिति कई कारकों जैसे कच्चे माल की उपलब्धता, बाजार, पूंजी, यातायात और श्रम इत्यादि द्वारा प्रभावित होती है। अर्थात अगर कोई उद्योग स्थापित किया जाता है तो वहाँ पर इन सभी बातों का ध्यान रखना पड़ता है कि वहाँ पर कच्चे माल की प्राप्ति है या नहीं, शक्ति उपलब्धता, शक्ति, बाजार होना चाहिए, पूंजी भी होना चाहिए, यातायात की व्यवस्था होनी चाहिए और सस्ते एवं कुशल श्रम की भी व्यवस्था होनी चाहिए, जिससे कि उद्योगों को चलाने के लिए मजदूर मिल सके। और इसके अलावा कच्चे माल उद्योग के प्रकार में घनिष्ठ संबंध होता है।
और परिवहन मूल्य एक बड़ी सीमा, जो परिवहन मूल्य है एक बड़ी सीमा तक कच्चे माल और निर्मित उत्पादों की प्रकृति पर निर्भर करता है। उद्योगों की स्थिति को प्रभावित करने वाले कारकों का संक्षिप्त विवरण नीचे दिया गया। अब देखिए, उद्योगों को स्थापना में जो महत्वपूर्ण कारक हैं वो कौन कौन से कारक हैं उनको प्रभावित करते हैं स्थापित करने में। तो पहला कारक है कच्चा माल। कच्चा माल क्या है, इसकी क्या भूमिका है उद्योगों में? तो भार ह्रास वाले कच्चे माल का उपयोग करने वाले उद्योग उन प्रदेशों में स्थापित किए जाते हैं जहां ये उपलब्ध होते हैं। अर्थात जो भारी वस्तुएं होते हैं, कच्चा माल जो भारी हो, होते हैं और उनसे बनने वाले जो वस्तुएं भी भारी बन के निकल के आती हैं, तो ऐसे उद्योग उन्हीं स्थानों पर स्थापित किए जाते हैं जहां पर कच्चे माल की उपलब्धता हो। कहने का तात्पर्य यह है बच्चों, मान लीजिए कोई उद्योग स्थापित किया गया और वह उद्योग भारी, जैसे मान लीजिए लौह इस्पात उद्योग है, इसको स्थापित किया गया तो इसको उसी स्थान पर स्थापित किया जाएगा जहां कोयला भी आसानी से उत्पन्न हो जाए, लौह अयस्क भी आसानी से नज़दीक एरिया में ही उपलब्ध हो सके, क्योंकि ये सभी वस्तुएं कैसी हैं, भारी। भारत में चीनी मिलें गन्ना उत्पादक क्षेत्रों में क्यों स्थापित किया जाते हैं, ये आपको आगे बताया जाएगा अभी। इसी प्रकार लुगदी उद्योग, तांबा प्रगलन, पिग आयरन उद्योग अपने कच्चे माल प्राप्त के स्थानों के निकट ही स्थापित किए जाते हैं। लोहा और लोहा इस्पात, कोयला दोनों ही भार ह्रास वाले कच्चे माल हैं, इसलिए लोहा इस्पात उद्योग की स्थिति के लिए अनुकूलतम कच्चा माल और माल स्रोतों के निकट होना चाहिए। यही कारण है कि अधिकांश लोहा इस्पात उद्योग या तो कोयला क्षेत्रों जैसे बोकारो, दुर्गापुर आदि के निकट स्थित है अथवा लौह अयस्क के स्रोतों। लौह अयस्क के स्रोत कहाँ हैं? भद्रावती, भिलाई, राउरकेला के निकट स्थित हैं। तो कच्चे माल की उपलब्धता जहाँ आसान होगी वहीं पर उद्योग को स्थापित किया जाता है। और दूसरा जो कारक है निर्माण उद्योग को स्थापित करने में शक्ति यानी ऊर्जा के साधन। शक्ति मशीनों के लिए गतिदायी बल प्रदान करती है। जो मशीनें हैं उनको चलाने के लिए हमें क्या चाहिए? बिजली चाहिए, ऊर्जा के साधन चाहिए। और इसीलिए किसी भी उद्योग की स्थापना से पहले इसकी आपूर्ति सुनिश्चित कर ली जाती है। जैसे एल्युमिनियम और कृत्रिम नाइट्रोजन निर्माण उद्योग की स्थापना शक्ति स्रोत के निकट की जाती है, क्योंकि ये अधिक शक्ति उपयोग वाले उद्योग हैं जिन्हें विद्युत की बड़ी मात्रा की आवश्यकता होती है। तो ये शक्ति की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है बच्चों। इसके अलावा देखते हैं और कौन से कारक है जो उद्योग को प्रभावित करते हैं स्थापित करने में बाजार। बाजार यानी मार्केट, सप्लाई सेंटर। बाजार निर्मित उत्पादों के लिए निर्गम उपलब्ध कराती है। भारी मशीन, मशीन के औजार, भारी रसायनों की स्थापना उच्च मांग वाले क्षेत्रों के निकट की जाती है, क्योंकि ये बाजार अभिमुख होते हैं। सूती वस्त्र उद्योग में शुद्ध कच्चे माल का उपयोग होता है और ये प्रायः बड़े नगरीय केंद्रों में स्थापित किए जाते हैं, जैसे मुंबई, अहमदाबाद, सूरत आदि। पेट्रोलियम परिशोधनशालाओं की स्थापना भी बाजारों के निकट की जाती है, क्योंकि अपरिष्कृत तेल का परिवहन आसान होता है। अर्थात जो शुद्ध तेल होता है, बिना रिफाइन किया है, वह भी आसानी से उसका परिवहन किया जा सके। उनसे प्राप्त कई उत्पाद का उपयोग दूसरे उद्योगों में कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। कोयली, मथुरा, बरौनी इसके विशिष्ट उदाहरण हैं। परिशोधनशालाओं की स्थापना में पत्तन भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, यानी जो बंदरगाह हैं वह भी इनमें बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करते हैं। और अगला जो कारक है वह है परिवहन। परिवहन यानी आवागमन के जो साधन हैं वह किस प्रकार से उद्योगों को स्थापित करने में सहयोग देते हैं। देखिए, इसमें दिया गया है, आपसे कुछ पूछा गया है कि मुंबई, चेन्नई, दिल्ली, कोलकाता के अंदर उनके चारों ओर उद्योगों के केंद्रीकरण के कारणों को जानने का प्रयास किया है। जो हमारे चार महानगर हैं, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, आपने देखा है कि यहाँ पर इनके चारों ओर आसपास ही बहुत सारे उद्योगों को स्थापित किया गया है। ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि यहाँ पर रेलवे लाइन बिछाने के बाद उद्योगों को आंतरिक भागों में स्थानांतरित किया गया। सभी मुख्य उद्योग मुख्य रेल मार्गों पर स्थित है और इससे क्या हुआ है, वस्तुओं को लाने ले जाने में बहुत ही आसान आसानी हो गई है और इसी वजह से यहाँ पर उद्योग स्थापित किए गए। और अगला कारक है बच्चों श्रम। श्रम यानी मजदूर। अब कोई भी उद्योग बिना श्रम के नहीं चलाया जा सकता। बिना मजदूरों के बारे में हम श्रम के उद्योगों को स्थापित करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। उद्योगों को कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है। भारत में श्रम बहुत गतिशील है तथा जनसंख्या अधिक होने के कारण बड़ी संख्या में उपलब्ध है। हमारे देश की जनसंख्या तो आपको पता ही है बहुत है, तो सस्ता और श्रम मिल जाता है, कुशल श्रम भी मिल जाता है, इसलिए उद्योगों की स्थापना आसानी से उपलब्ध हो जाती है। उसके बाद जो कारक है वह है ऐतिहासिक कारक।
ऐतिहासिक कारक में देखिए, आपने देखा है कि मुंबई, कोलकाता, चेन्नई के औद्योगिक केंद्र के रूप में उभरने के कारण के विषय में ये यहीं पर ये उद्योगों के इनका विकास क्यों हुआ है, इसका कारण क्या है। इसमें देखिए, ये हमारे औपनिवेशिक अतीत द्वारा जो हमारा प्राचीन इतिहास है, ये अत्यधिक प्रभावित थे ये क्षेत्र, और उपनिवेशीकरण के प्रारंभिक चरणों में निर्माण क्रियाओं को यूरोप के व्यापारियों द्वारा नव प्रोत्साहन दिया गया था। मुर्शिदाबाद, ढाका, भदोही, सूरत, बड़ोदरा, कोझिकोड, कोयम्बटूर, मैसूर आदि स्थान महत्वपूर्ण निर्माण केंद्रों के रूप में उभरे। उपनिवेशवाद के उत्तरकालीन औद्योगिक चरण में ब्रिटेन में निर्मित वस्तुओं से होड़ और उपनिवेशिक शक्ति की भेदमूलक नीति के कारण इन निर्माण केंद्रों का तेजी से विकास हुआ है। और अब आइए देखते हैं औद्योगिक नीति। औद्योगिक नीति क्या है? प्रारंभिक काल में बच्चों उद्योगों को जो दशा थी उसको और सुधारने के लिए औद्योगिक नीति को स्थापित किया गया। और एक प्रजातांत्रिक देश होने के कारण भारत का उद्देश्य संतुलित प्रादेशिक विकास के साथ आर्थिक समृद्धि लाना है, अर्थात प्रदेशों का विकास करना ही है, साथ ही साथ आर्थिक रूप से भी समृद्धि लाना है, आर्थिक दृष्टि से भी विकास करना है हमें। तो भिलाई और राउरकेला में लौह इस्पात उद्योग की स्थापना देश के पिछड़े जनजातीय क्षेत्रों के विकास के निर्णय पर आधारित थी। वर्तमान समय में भारत सरकार पिछड़े क्षेत्रों में स्थापित उद्योग धंधों को अनेक प्रकार के प्रोत्साहन देती है। अब आइए देखते हैं मुख्य उद्योग कौन-कौन से हैं। मुख्य उद्योग हमारे देश के जो हैं और आपके इस अध्याय में जो रखे गए हैं उनके बारे में विस्तृत अध्ययन करना है। तो मुख्य उद्योग जो उद्योग हमारे देश में, पहला है लौह इस्पात उद्योग। लौह इस्पात उद्योग ये हमारे देश की अर्थव्यवस्था का आधार है बच्चों। लौह इस्पात उद्योग के विकास ने भारत में तीव्र औद्योगिक विकास के दरवाजे खोल दिए हैं, अर्थात जो औद्योगिक विकास है ये लौह इस्पात उद्योग के द्वारा ही संभव हो चुका है। भारतीय उद्योग के लगभग सभी सेक्टर अपने मूल आधारिक अवसंरचना के लिए मुख्य रूप से लोहा इस्पात उद्योग पर निर्भर करते हैं। और लौह इस्पात उद्योग के लिए लौह अयस्क और कोककारी कोयला के अतिरिक्त चूना पत्थर, डोलोमाइट, मैंगनीज और अग्निसह मृत्तिका आदि कच्चे माल की भी आवश्यकता होती है। ये सभी कच्चे माल भार ह्रास वाले या अधिक भार वाले आप कह सकते हैं भी होते हैं। इसलिए लोहा इस्पात उद्योग की सबसे अच्छी स्थिति कच्चे माल स्रोतों के निकट होती है। अर्थात यह लोहा इस्पात उद्योग आपको पता है कि भारी कच्चे माल पर आधारित है और इससे जो निर्माण होता है वह भी भारी होता है, तो इसके लिए यह उद्योग वहीं पर स्थापित किया जाएगा जहां पर कच्चे माल आसानी से सुलभ हो सके। भारत में छत्तीसगढ़, उत्तरी उड़ीसा, झारखंड, पश्चिम बंगाल और इसके भागों में समाविष्ट करते हुए अर्धचंद्राकार प्रदेश हैं जो उच्च कोटि के लौह अयस्क, अच्छे गुणवत्ता वाले कोककारी कोयला और अन्य संपूरकों से संबद्ध है, जिसके परिणाम स्वरूप इस प्रदेश में लौह इस्पात उद्योग प्रारंभ में ही स्थापित कर दिया गया था। अब आइए देखते हैं एकीकृत इस्पात कारखाने कौन-कौन से हैं लौह इस्पात उद्योग के। तो पहला लौह इस्पात कारखाना है वह है टाटा लौह इस्पात कंपनी। इसको शॉर्ट में टिस्को भी कहते हैं, T I S C O. Tata लौह इस्पात मुंबई कोलकाता रेलवे मार्ग के निकट स्थित है। यहाँ के लौह इस्पात के निर्यात के लिए सबसे नज़दीक लगभग 240 किलोमीटर पत्तन कोलकाता है। अब देखिए यहाँ पर ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के रूप में आता है, भारत में लौह इस्पात उद्योग के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप इसको बहुत अच्छे तरीके से देखिए कौन-कौन से लौह इस्पात कारखाने हैं, उनकी क्या स्थिति है और इसके अलावा कहाँ पर स्थापित किए गए हैं। संयंत्र को पानी सुवर्ण रेखा, ये जो टाटा लौह इस्पात उद्योग है, इस कारखाने को जो पानी की सप्लाई है वह सुवर्ण रेखा नदी और खारकोई नदियों से, लोहा नोआमुंडी बादाम पहाड़ से और कोयला जोड़ा खानों से, यह जो उड़ीसा से है, उड़ीसा में है, कोकारी कोयला झरिया और पश्चिम बोकारो कोयला क्षेत्रों से प्राप्त होता है। तो आप देख रहे हैं सब कुछ जो इतना ये कच्चा माल है सब इसको आसपास के केंद्रों से ही प्राप्त है, इसीलिए यह उद्योग अपने कच्चे माल के बिल्कुल नज़दीक ही स्थापित किया गया है, जिससे कि कच्चे माल की उपलब्धता आसानी से हो सके। उसके बाद है भारतीय लोहा और इस्पात कंपनी, इसको वह था टिस्को और यह इसको। भारतीय लोहा और इस्पात कंपनी ने अपना पहला कारखाना हीरापुर में और दूसरा कुल्टी में स्थापित किया। 1937 में भारतीय लोहा और इस्पात कंपनी के साहचर्य से बंगाल स्टील कॉरपोरेशन की स्थापना की गई। बर्नपुर, ये पश्चिम बंगाल में है, में लोहा इस्पात के उत्पादन की दूसरी इकाई की स्थापना की गई।
इंडियन आयरन स्टील कंपनी के अधिकार क्षेत्र में आने वाले तीन संयंत्र दामोदर घाटी कोयला क्षेत्रों, यह है रानीगंज, झरिया और रामगढ़ के निकट कोलकाता आसनसोल रेल मार्ग पर स्थित है। लौह अयस्क सिंहभूम, सिंहभूम कहाँ है? ये झारखंड से आता है। जल दामोदर नदी की सहायक नदी बाराकर से प्राप्त किया जाता है। दुर्भाग्य से बहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में भारतीय लोहा और इस्पात कारखाने से इस्पात बहुत कम हो गया और संयंत्र सरकार द्वारा अधिग्रहित कर लिया गया, अर्थात इसमें उत्पादन बहुत कम हो गया। और अगला है Visvesvaraya iron and steel works, यह तीसरा लोहा इस्पात कारखाना है। तीसरा एकीकृत इस्पात संयंत्र Visvesvaraya iron and steel works, जो प्रारंभ में मैसूर लोहा और इस्पात वर्क्स के नाम से जाना जाता था, बाबा बुदन की पहाड़ियों के केमान गुंडी के लौह अयस्क क्षेत्रों के निकट स्थित है। यानी इसको जो लौह अयस्क कहाँ से प्राप्त होता है? यह बाबा बुदन की पहाड़ियों के केमान गुंडी से। और चूना पत्थर मैग्नीज भी आसपास के क्षेत्रों से उपलब्ध है, लेकिन इस प्रदेश में कोयला नहीं है। एक इसकी मुसीबत यही है बच्चों कि इसके आसपास कोयला नहीं है। प्रारंभ में पास के जंगलों से, एक सेकेंड आपको मैप दिखा रहे हैं, देखिए ये भारत का नक्शा और आपकी एनसीईआरटी की बुक में दे रखा है, आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। ये लोहा इस्पात उद्योग के केंद्र हैं। ये देखिए बोकारो, जमशेदपुर, राउरकेला, भिलाई, दुर्गापुर, आसनसोल, ये जितने भी हैं, भद्रावती, लोहा इस्पात उद्योग के केंद्र हैं। और अलग-अलग जो आपको ये कंपनियां बताई गई हैं, टाटा लोहा इस्पात, ये इसका पूरा मैप दे दिया गया है, रेखाचित्र भारतीय लोहा इस्पात कंपनी का, ये पूरा आप देख सकते हैं अपनी बुक में, आपकी एनसीईआरटी बुक में अवेलेबल है। भारतीय इस्पात संयंत्र, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र और बोकारो इस्पात संयंत्र सब दे रखा है। तो लकड़ी को जलाकर चारकोल को उन्नीस सौ इक्यावन तक ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता था। बाद में विद्युत भट्टियां लगाई गईं, जिनमें जोग प्रपात जल विद्युत परियोजना से जल प्राप्त जल विद्युत का उपयोग होता था। संयंत्र को जल भद्रावती नदी से प्राप्त होता है। ये जो विश्वेश्वरैया है बच्चों, लौह इस्पात उद्योग, इसको जल कहाँ से प्राप्त होता है? भद्रावती नदी से। और यह संयंत्र विशिष्ट इस्पात एवं एलाय का उत्पादन करता है। और इसके अलावा जो मुख्य हैं ये संयंत्र है, यहाँ पर नए इस्पात संयंत्रों की स्थापना की गई है। ये राउरकेला उड़ीसा में है, भिलाई छत्तीसगढ़, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल, ये यहाँ के इस्पात संयंत्र है। और इसके अलावा राउरकेला इस्पात संयंत्र राउरकेला इस्पात संयंत्र जर्मनी के सहयोग से, ये इसकी स्थापना जर्मनी के सहयोग से उन्नीस सौ उनसठ में ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले में स्थापित किया गया था। संयंत्र को कच्चे माल की निकटता के आधार पर स्थापित किया गया, अर्थात यहाँ पर कच्चा माल आसानी से और निकट ही उपलब्ध है। इस प्रकार भार ह्रास वाले कच्चे माल का परिवहन मूल्य कम हो जाता है, अर्थात अगर हाँ यहाँ पर उद्योग स्थापित किया गया है, कच्चा माल भी यहीं पर पास मिल जाता है, तो यहाँ से आने जाने के जो दूरी की जो परिवहन लागत है वह क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। दूरी की जो परिवहन व्यय है वह कम हो जाता है। इस संयंत्र को विशिष्ट अवस्थित लाभ प्राप्त है क्योंकि इसे निकटस्थ झरिया यानी झारखंड से कोयला और सुंदरगढ़ केंदुझर से लौह अयस्क प्राप्त हो जाता है। विद्युत भट्टियों के लिए विद्युत शक्ति हीराकुंड परियोजना से और जल कोयल और शंख नदियों से प्राप्त हो जाता है। तो आप इन सभी इस्पात संयंत्रों में आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि ये जितने भी लोहा इस्पात संयंत्र लगाए गए हैं, कच्चा माल बच्चों सब इनके आसपास ही उपलब्ध, कहीं दूर जाने की आवश्यकता नहीं है। और अब अगला है भिलाई इस्पात संयंत्र। भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना रूस के सहयोग से, ये आपको बहुत ध्यान रखना है कि कौन सा इस्पात संयंत्र किस देश की सहायता से कब लगाया गया और कौन कौन से मुख्य यहाँ के संयंत्र है, आपको इन सभी पॉइंट को ध्यान से देखना है। तो भिलाई इस्पात संयंत्र रूस के सहयोग से छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले में की गई और उन्नीस सौ उनसठ में इसमें उत्पादन प्रारंभ हो गया। और देखिए लौह अयस्क डल्ली राजहरा खानों से प्राप्त होता है। कोयला इसे कोरबा और करगाली कोयला खानों से प्राप्त हो जाता है। जल तंदुला बांध से, विद्युत शक्ति कोरबा ताप विद्युत शक्ति गृह से प्राप्त होती है। यह संयंत्र कोलकाता मुंबई रेल मार्ग पर स्थित है। उत्पादित इस्पात का अधिकांश भाग विशाखापट्टनम में स्थित हिंदुस्तान शिपयार्ड में चला जाता है। यह था भिलाई इस्पात संयंत्र। और अब आगे देखते हैं दुर्गापुर इस्पात संयंत्र। यह दुर्गापुर इस्पात संयंत्र यूनाइटेड किंगडम की सरकार, अब ये देखिए ये जो है किसके सहायता से, यूके यानी यूनाइटेड किंगडम के सहयोग से पश्चिम बंगाल में स्थापित किया गया। और उन्नीस सौ बासठ में, अभी आपको आगे दिखाते हैं, उन्नीस सौ बासठ में उत्पादन प्रारंभ हो गया था। यह संयंत्र रानीगंज और झरिया कोयला पेटी में स्थित है। यह भी देखिए बिल्कुल पास में ही है, रानीगंज और झरिया कोयला पेटी है, इसको प्राप्त हो जाती कोयला वहाँ से। और लौह अयस्क नोया मंडी से प्राप्त हो जाता है। दुर्गापुर कोलकाता दिल्ली रेलवे मार्ग पर स्थित है। इसे जल विद्युत शक्ति और दामोदर जल दामोदर घाटी कॉरपोरेशन या डीवीसी से प्राप्त हो जाता है। सब कुछ आसपास ही है, इसीलिए ये उद्योग विकास की गति पर है। और अगला जो है बच्चों, अगला है बच्चों इस्पात, बोकारो इस्पात संयंत्र। और बोकारो इस्पात संयंत्र रूस के सहयोग से 1964 में बोकारो में स्थापित किया गया। इस संयंत्र की स्थापना परिवहन लागत न्यूनीकरण सिद्धांत के आधार पर की गई, जिसके अनुसार बोकारो और राउरकेला संयुक्त रूप से स्थापित रूप से राउरकेला से लौह अयस्क प्राप्त करते हैं। वापसी में मालगाड़ी के डिब्बे राउरकेला के लिए कोयला ले जाते हैं और अन्य कच्चे माल जो हैं, जो अन्य कच्चे माल हैं, बोकारो को लगभग साढ़े तीन सौ किलोमीटर की परिधि के अंदर प्राप्त हो जाते हैं। जल और जल विद्युत शक्ति की आपूर्ति दामोदर घाटी कॉरपोरेशन द्वारा की जाती है। ये मुख्य थे लोहा इस्पात संयंत्र और इसके अलावा कुछ और भी हैं अन्य इस्पात संयंत्र जो आपको ज़्यादा जानने की आवश्यकता नहीं, जो मेन थे वो आपको बता दिए गए हैं। और अब जो मुख्य उद्योग अगला है ये था लोहा इस्पात संयंत्र और अब है बच्चों सूती वस्त्र। सूती वस्त्र उद्योग के बारे में आपको पढ़ना है। सूती वस्त्र उद्योग भारत के परंपरागत उद्योगों में से एक है। प्राचीन और मध्यकाल में ये केवल कुटीर उद्योग के रूप में यानी छोटे स्तर पर ही किए जाते थे। भारत संसार में उत्कृष्ट यानी उत्तम कोटि का मलमल, कैलिको, छींट और अन्य प्रकार के अच्छी गुणवत्ता वाले सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। भारत में इस उद्योग का विकास कई कारणों से हुआ। अभी भी है, था नहीं बच्चों, अभी भी है, लेकिन कुछ कारण है जिनकी वजह से थोड़ा सा उत्पादन कुछ कम है या फिर कुछ उत्पादकता में कमी आई है। कारणों से हुआ। पहला कारण था इसका विकास होने का, भारत एक उष्णकटिबंधीय देश है। सूती कपड़ा गर्म और आर्द्र जलवायु के लिए एक आरामदायक वस्त्र है। हम सूती कपड़े आपने देखा हम गर्मी में ही यूज़ करते हैं क्योंकि यह हमारे लिए बहुत ही आरामदायक है। और दूसरा कारण क्या है विकास होने का सूती वस्त्र उद्योग के, भारत में कपास का बड़ी मात्रा में उत्पादन होना। यहाँ पर कपास भी बड़ी मात्रा, अधिक मात्रा में होती है और देश में इस उद्योग के लिए आवश्यक कुशल श्रमिक मिल गए। और वस्तुतः कुछ क्षेत्रों में लोग सूती वस्त्रों का उत्पादन पीढ़ियों से कर रहे थे और अपनी कुशलता को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित करते रहे। अर्थात यह उनका क्या था, पुश्तैनी व्यवसाय बन गया। और इसके अलावा बच्चों आपको दिखाते हैं अभी सूती वस्त्र उद्योग भारत में एक प्राचीन उद्योग जैसे बता दिया गया और ये कई पीढ़ियों से चला आ रहा था। मानचेस्टर और लिवरपूल स्थित अपनी मिलों के लिए निर्यात कर देते थे।
वहाँ तैयार माल को बेचने के लिए भारत ले आते थे। यह कपड़ा सस्ता होता था क्योंकि भारत के कुटीर उद्योगों की तुलना में यूनाइटेड किंगडम की मिलों में बड़े पैमाने पर उत्पादन होता था। अठारह में पहली आधुनिक सूती मिल की स्थापना मुंबई में की गई। इस शहर की सूती वस्त्र निर्माण केंद्र के रूप में कई लाभ थे। यह गुजरात और महाराष्ट्र के कपास उत्पादक क्षेत्रों के बहुत निकट था। कच्ची कपास इंग्लैंड को निर्यात करने के लिए कपास इंग्लैंड को निर्यात करने के लिए। और इसके अलावा बच्चों, ये देखिए आपकी बुक में दिया गया है सूती वस्त्र के जो उत्पादित करने के केंद्र हैं, ये सब सभी राज्यों में प्रमुख स्थान दिए गए हैं, आप इनको आराम से देख सकते हैं। इसलिए कपास स्वयं मुंबई नगर में उपलब्ध थी। इसके अतिरिक्त मुंबई उस समय भी वित्तीय केंद्र था एवं उद्योग प्रारंभ करने के लिए आवश्यक पूंजी भी उपलब्ध थी। रोजगार अवसर प्रदान करने वाला बड़ा नगर होने के कारण श्रमिकों के लिए आकर्षण केंद्र था। बच्चों, मुंबई एक ऐसा केंद्र था जहाँ पर हर प्रकार की सुविधाएँ प्राप्त थी और इसके लिए इसलिए सस्ते प्रचुर मात्रा में श्रमिक भी आसपास मिल जाते थे। सूती वस्त्र मिलों के लिए आवश्यक मशीनों का आयात इंग्लैंड से किया जा सकता था और बाद में दो और मिलें, शाहपुर मिल और कैलिको मिल, अहमदाबाद में स्थापित की गई। ये बच्चों इतिहास है, आपको जानना ज़रूरी है कि हम जिन वस्त्रों का प्रयोग करते हैं उनका इतिहास क्या रहा। भारत में सूती वस्त्र उद्योग, ये देखिए दिया गया है। भारत में जो सूती वस्त्र उद्योग है ये दो सेक्टर में बांटा जा सकता है, पहला संगठित और दूसरा है असंगठित या विकेंद्रित। सेक्टर के अंतर्गत हथकरघा यानी खादी और विद्युत करघों में उत्पादित कपड़ा आता है। संगठित सेक्टर के उत्पादों में तेजी से कमी आई। यह बीसवीं शताब्दी के मध्य में इक्यासी प्रतिशत से घटकर 2000 में से में केवल लगभग छः प्रतिशत रह गया। वर्तमान में देश में उत्पादित सूती वस्त्र हथकरघा सेक्टर की तुलना में विकेंद्रित सेक्टर में विद्युत करघों का द्वारा उत्पादन अधिक किया जाता है। जाहिर सी बात है, हथकरघा की अपेक्षा जो बिजली से जो कारखाने हैं इनके द्वारा उत्पादित जो वस्त्र हैं इनका उद्योग अधिक विकसित कर रहा है। कपास एक शुद्ध कच्चा माल है जिसका वजन निर्माण प्रक्रिया में नहीं घटता है।
अतः अन्य दूसरे कारक जैसे करघों को चलाने के लिए शक्ति, श्रमिक, पूंजी अथवा बाजार आदि उद्योग की स्थिति को निर्धारित करते हैं। वर्तमान में उद्योग को बाजार में या बाजार के निकट स्थापित करने की प्रवृत्ति पाई जाती है और बाजार ही यह निश्चित करता है कि किस प्रकार के कपड़े का उत्पादन होना चाहिए, अर्थात मांग के आधार पर ही उत्पादन होता है। तो जैसी मांग होगी वैसा उत्पादन होगा। उसके बाद फिर क्या हुआ बच्चों, उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, अर्थात मुंबई उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में मुंबई और अहमदाबाद में पहली मिल की स्थापना के पश्चात सूती वस्त्र उद्योग का तेजी से विस्तार हुआ। अब यहाँ पर विकास की गति तीव्र हुई। मिलों की संख्या आकस्मिक रूप से बढ़ गई। स्वदेशी आंदोलनों ने उद्योगों को प्रमुख रूप से प्रोत्साहित प्रोत्साहित किया। ये जो स्वदेशी आंदोलन उस समय चलाया गया था, उसने इस उद्योग को और अधिक गति प्रदान की, क्योंकि ब्रिटेन के बने सामानों का बहिष्कार कर बदले में भारतीय सामानों को उपयोग में लाने का आह्वान किया गया। अर्थात हम विदेशी सामान का उपयोग ना करें और अपने देश में बनी वस्तुओं का उपयोग करें। तो उस समय जो सूती वस्त्र उद्योग था, यह इसने विकास को, विकास की गति प्राप्त की और इसने अधिक प्रगति की इस उद्योग ने। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट है आपके लिए बताते हैं। इस प्रकार भारत में के लगभग प्रत्येक राज्य में जहाँ एक या एक से अधिक अनुकूल अवस्थितिक कारक विद्यमान थे, सूती वस्त्र उद्योग स्थापित किए गए। इस प्रकार कच्चे माल के स्थान पर बाजार अथवा सस्ते श्रमिक या विद्युत शक्ति की उपलब्धता अधिक महत्वपूर्ण हो गई। वर्तमान में अहमदाबाद, भिवाड़ी, सोलापुर, कोल्हापुर, नागपुर, इंदौर, उज्जैन सूती वस्त्र उद्योग के मुख्य केंद्र हैं। ये सभी केंद्र परंपरागत केंद्र हैं और कपास उत्पादक क्षेत्रों के निकट हैं। महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु अग्रणी कपास उत्पादक राज्य हैं। पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, पंजाब दूसरे महत्वपूर्ण सूती वस्त्र उत्पादक हैं। तमिलनाडु राज्य में सबसे अधिक मिलें हैं और उनमें से अधिकांश कपड़ा ना बनाकर सूत का उत्पादन करती हैं। कोयम्बटूर, जहां तमिलनाडु का की लगभग आधे से अधिक मिलों के अवस्थित होने के कारण सबसे महत्वपूर्ण केंद्र के रूप में उभरा है। चेन्नई, मदुरई, तिरुनेलवेली, तूतीकोरन, थंजावुर, रामनाथपुरम और सेलम दूसरे महत्वपूर्ण केंद्र है तमिलनाडु के। और कर्नाटक में सूती वस्त्र उद्योग का विकास राज्य के पूर्वी, उत्तरी पूर्वी भागों के कपास उत्पादक क्षेत्रों में हुआ है। और उत्तर प्रदेश में कानपुर, देखिए उत्तर प्रदेश में कानपुर सबसे बड़ा केंद्र है। मोदीनगर, हाथरस, सहारनपुर, आगरा, लखनऊ कुछ अन्य महत्वपूर्ण केंद्र है। पश्चिम बंगाल में सूती वस्त्र मिलें हुगली प्रदेश में स्थित हैं। हावड़ा, श्रीरामपुर, कोलकाता, श्यामनगर महत्वपूर्ण केंद्र हैं। और स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात से सूती कपड़े के उत्पादन में पाँच गुना वृद्धि हुई है। सूती कपड़े को सिंथेटिक कपड़ों से प्रतिस्पर्धा कर, का सामना करना पड़ रहा है। भारत में सूती वस्त्र उद्योग की और कौन सी समस्याएँ ये बच्चों आपको आगे बताया जाएगा। और अगला जो उद्योग है वह है चीनी उद्योग। अब आपको चीनी उद्योग के बारे में पढ़ना है। चीनी उद्योग देश का दूसरा सबसे अधिक महत्वपूर्ण कृषि आधारित उद्योग है। भारत विश्व में गन्ना और चीनी दोनों का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। यह विश्व के कुल चीनी उत्पादन का लगभग आठ प्रतिशत उत्पादन करता है। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट है आपको वही बता रहे हैं बच्चों, क्योंकि बहुत सारा, बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन आपको आवश्यकता अनुसार जितना करना है उतना ही बता रहे हैं। उद्योग की अवस्थित। गन्ना एक भार ह्रास वाली फसल है। चीनी और गन्ने का अनुपात 9 प्रतिशत से 12 के बीच होता है, जो इसकी गुणवत्ता पर निर्भर करता है। खेतों में काट कर एकत्रित करने से लेकर ढुलाई की अवधि तक इसमें सुक्रोज की मात्रा सूखती रहती है। अर्थात गन्ने को काट कर अगर खेतों में ही डाल दिया जाए तो इसके अंदर जो मिठास है बच्चों वो सूखने लगती है। ठीक है, तो यह उद्योग उन्हीं स्थानों पर स्थापित किया जाता है जहाँ पर गन्ने की आसानी से और पास में ही उपलब्धि हो जाए और जिससे कि गन्ने से रस आसानी से समय रहते निकाल लिया जाए। महाराष्ट्र देश में अग्रणी चीनी उत्पादक राज्य के रूप में विकसित हुआ और देश में कुल चीनी उत्पादन के एक तिहाई से अधिक भाग का उत्पादन करता है। बच्चों, महाराष्ट्र जो है चीनी उत्पादक के अग्रणी राज्यों में है और राज्य में 119 चीनी मिलों मिले हैं, जो एक सकरी पट्टी के रूप में उत्तर में मनसाड़ से लेकर दक्षिण में कोल्हापुर तक विस्तृत है। चीनी उत्पादन में उत्तर प्रदेश का द्वितीय स्थान है। प्रथम स्थान महाराष्ट्र और द्वितीय स्थान कौन सा है? उत्तर प्रदेश का। चीनी चीनी उद्योग दो पीटियों गंगा यमुना दोआब और तराई प्रदेश में केंद्रित है। गंगा यमुना दोआब में सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, गाजियाबाद, बागपत, बुलंदशहर मुख्य चीनी उत्पादक जिले हैं, जबकि तराई प्रदेश में मुख्य चीनी जो उत्पादक हैं ज़िले हैं लखीमपुर खीरी और बस्ती, गोंडा, गोरखपुर, बहराइच हैं। तमिलनाडु में चीनी मिलें कोयम्बटूर, वेलोर, तिरुवन्नमलाई, विल्लुपुरम और तिरुचिरापल्ली जिलों में है। कर्नाटक में बेलगांव, बेल्लारी, मांडवा, शिवमोगा, विजयपुर और चित्रदुर्ग मुख्य चीनी उत्पादक जिले हैं। यहाँ चीनी उद्योग आंध्र प्रदेश के तटीय जिलों में पूर्वी गोदावरी, पश्चिमी गोदावरी, विशाखापट्टनम और तेलंगाना के निजामाबाद जिले के मेंढक जिले में वितरित हैं। तो ये चीनी उत्पादक जो मुख्य राज्य है, आपको ध्यान रखना है किस राज्य में कौन कौन से क्षेत्र हैं। इसके अलावा बच्चों बिहार, पंजाब, ये जो आपको बता रहे हैं पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, गुजरात अन्य चीनी उत्पादक राज्य हैं। बिहार में सारण, चंपारण, मुजफ्फरपुर, सीवान, दरभंगा और गया मुख्य गन्ना उत्पादक जिले हैं। और पंजाब का सापेक्षिक महत्व कम हो गया है, यद्यपि गुरदासपुर, जालंधर, संगरूर, पटियाला, अमृतसर अब भी मुख्य चीनी उत्पादक हैं। हरियाणा में चीनी मिलें यमुनानगर, रोहतक, हिसार, फरीदाबाद जिलों में हैं। और गुजरात में चीनी उद्योग तुलनात्मक रूप से यह भी नया है। यहाँ चीनी मिलें सूरत, जूनागढ़, राजकोट, अमरेली, वालसद, भावनगर जिले में गन्ना के उत्पादक क्षेत्र हैं। ये था बच्चों चीनी उद्योग। और अब है पेट्रो रसायन उद्योग। यह उद्योग क्या है, तो आपको इसको भी ध्यान से देखना है। पेट्रो रसायन उद्योग क्या है? उद्योगों का यह वर्ग भारत में तेजी से विकसित किया गया है, हो रहा है। उद्योगों की इस श्रेणी के अंतर्गत कई प्रकार के उत्पाद आते हैं। 1960 में जैव रसायनों की मांग इतनी तेजी से बढ़ी कि इसको पूरा करना कठिन हो गया। उस समय पेट्रोल परिशोधन उद्योग का तेजी से विस्तार हुआ। अपरिष्कृत पेट्रोल से कई प्रकार की वस्तुएं तैयार की जाती हैं जो अनेक नए उद्योगों के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराती है। जो पेट्रोल रसायन उद्योग है ये अपने आप में एक उद्योग तो है ही, इसके अलावा और जो वस्तुएं तैयार होती हैं वे वस्तुएं बच्चों अनेक दूसरे प्रकार के जो उद्योग हैं उनको क्या है एक आधार प्रदान करती हैं, कच्चा माल उपलब्ध कराती हैं। इन्हें सामूहिक रूप से पेट्रो रसायन उद्योग के नाम से जाना जाता है। उद्योगों के इस वर्ग को चार उपवर्गों में विभाजित किया गया है, जैसे पहला है पॉलीमर, दूसरा कृत्रिम रेशे और इलास्टोमर्स और पृष्ठ संक्रियक। मुंबई शैल रसायन उद्योगों का केंद्र है। पटाखों के उद्योग औरैया उत्तर प्रदेश, जामनगर, गांधीनगर, हजीरा गुजरात में है और नागोथाने, रत्नागिरी महाराष्ट्र, हल्दिया पश्चिम बंगाल और विशाखापट्टनम में भी ये उद्योग स्थित है।
और इसके अलावा यह विभिन्न प्रकार के पेट्रो रसायनों जैसे पॉलीमर, ये देखिए विभिन्न प्रकार के जो रसायन हैं और इसे पॉलीमर, रेशों और रेशों से बने संक्रियक का निर्माण और वितरण करता है। दूसरा पेट्रोफिल्स और कोऑपरेटिव लिमिटेड है, जो भारत सरकार एवं बुनकरों की सहकारी संस्थाओं का संयुक्त प्रयास है। यह पॉलिस्टर तंतु, सूत और नायलॉन चिप्स का उत्पादन गुजरात स्थित बड़ोदरा और नलधारी संयंत्रों में करता है। और तीसरा है Central Institute of Plastic Engineering and Technology है, जो पेट्रोकेमिकल्स उद्योग में प्रशिक्षण प्रदान करता है। यहाँ पर इस उद्योग के लिए जो प्रशिक्षण यहाँ पर दिया जाता है। और इसके अलावा जो इस उद्योग में मुख्य है, यद्यपि प्लास्टिक हमारे दैनिक जीवन, यह देखिए दिया गया यहाँ पर, दैनिक जीवन के लिए उपयोग के लिए एक अपृथकरणीय अर्थात अनिवार्य वस्तु बन चुकी है। ये हमारे रहन सहन की पद्धति को प्रभावित करती है, परंतु जैव निम्नीकरण का गुण न होने के कारण ये हमारे पर्यावरण के लिए बहुत बड़ा खतरा। प्लास्टिक से आप सभी परिचित हैं, इस पर बैन लग चुका है, लेकिन यह जो है हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ही शत्रु एक प्रकार से आप समझ लीजिए बन गई है। और इसकी रिसाइकलिंग भी बहुत मुश्किल से होती है पॉलीथीन का। इसलिए भारत के विभिन्न राज्यों में प्लास्टिक के उद्योगों को हतोत्साहित किया जा रहा है। अर्थात इसके लिए एक मुहिम बनाई गई है कि प्लास्टिक का उपयोग ना करें, जिससे कि हम हर तरह से बच सके, आने वाली पीढ़ी बच सके इसके नुकसान से। और अब है बच्चों ज्ञान आधारित उद्योग। कुछ अन्य उद्योग भी हैं जो ज्ञान आधारित उद्योग हैं। अभी तक आपने लोहा इस्पात उद्योग पढ़ा, चीनी उद्योग पढ़ा, सूती वस्त्र, और अब इसको भी देखिए क्या है ज्ञान आधारित उद्योग। यह प्रौद्योगिकी उन्नति ने देश की अर्थव्यवस्था पर गहरा प्रभाव डाला। जो टेक्नोलॉजी जो हमारे देश में जिस प्रकार से विकास कर रहे हैं, उससे हमारे देश की अर्थव्यवस्था पर बहुत प्रभाव पड़ा है। सूचना औद्योगिक क्रांति ने आर्थिक और सामाजिक रूपांतरण के लिए नई संभावनाएँ उत्पन्न कर दी है। और भारतीय सॉफ्टवेयर उद्योग यहाँ की अर्थव्यवस्था में सबसे तेज़ी से विकसित सेक्टर में एक है। जो कंप्यूटर उद्योग है, आप देखिए हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और जो टेक्नोलॉजी जो डेवलप कर गई है, यह भी एक प्रकार का उद्योग है। और सॉफ्टवेयर उद्योग इलेक्ट्रॉनिक हार्डवेयर उत्पादन से आगे बढ़ गया है। भारत सरकार ने देश के अनेक सॉफ्टवेयर पार्क्स बनाए हैं और भारत के सॉफ्टवेयर उद्योग को उत्तम उत्पाद उपलब्ध कराने में असाधारण प्रतिष्ठा प्राप्त हो चुकी है। बड़ी संख्या में भारतीय सॉफ्टवेयर कंपनियों ने अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता प्रमाणन प्राप्त कर लिया है और भारत में उदारीकरण, निजीकरण तथा वैश्वीकरण एवं औद्योगिक विकास, इसे देखते हैं बच्चों।
भारत में उदारीकरण, नई औद्योगिक नीति की घोषणा सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कब हुई थी, उन्नीस सौ इक्यानवे में। इस नीति के मुख्य उद्देश्य क्या थे, ये क्वेश्चन आता है कि नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब हुई थी और इसका उद्देश्य क्या था। तो आप देख लीजिए, नई औद्योगिक नीति की घोषणा उन्नीस सौ इक्यानवे में और मुख्य उद्देश्य थे अब तक प्राप्त किए गए लाभ को बढ़ाना, इसमें विकृत अथवा कमियों को दूर करना और उत्पादकता और लाभकारी रो, रोजगार में स्वपोषित वृद्धि को बनाए रखना और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता प्राप्त करना, ये इसके उद्देश्य थे अंत औद्योगिक नीति के। इसके अलावा बच्चों जो आपको पढ़ना है इसमें आपको बता रहे हैं, औद्योगिक लाइसेंस व्यवस्था वस्तुतः सुरक्षा, सामरिक अथवा पर्यावरणीय सरोकार से संबंधित केवल छह उद्योगों को छोड़कर सभी उद्योगों के लिए समाप्त कर दी गई। सिर्फ छह उद्योगों में ही औद्योगिक लाइसेंस की व्यवस्था थी, बाकी ये समाप्त कर दी गई। उन्नीस सौ छप्पन से सार्वजनिक सेक्टर के लिए सुरक्षित उद्योगों की संख्या सत्रह से घटकर चार रह गई। और इसके अलावा है जो मुख्य है बच्चों, आपको सिर्फ उतना ही बताना है। हाँ, आगे देखिए, नई औद्योगिक नीति जो लागू की गई थी, नई औद्योगिक नीति आर्थिक विकास का ऊंचा स्तर प्राप्त करने के लिए सीधा विदेशी निवेश घरेलू निवेश के पूरक के रूप में देखा गया और एफडीआई घरेलू निवेश तथा उपभोक्ताओं को जिस तकनीकी उन्नयन, वैश्विक प्रबंध कुशलता और व्यवहारिकता का अभिगमन, प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग आदि के प्रावधान के द्वारा लाभ प्रदान करता है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए विदेशी निवेश का उदारीकरण हुआ तथा सरकार ने विदेशी प्रत्यक्ष निवेश के लिए स्वचालित मार्ग तक पहुंच की सहमति दे दी। अर्थात विदेशी निवेश की सहायता से हमारे देश में औद्योगिक नीति में बदलाव हुए और उनके विकास की राह मिली। सरकार ने औद्योगिक स्थिति संबंधी नीतियों में भी परिवर्तन की घोषणा की। पर्यावरणीय कारणों से बड़े शहरों में या उनके निकट उद्योगों की स्थिति को हतोत्साहित किया। और इसके अलावा देखिए, वैश्वीकरण का अर्थ, वैश्वीकरण का अर्थ देश की अर्थव्यवस्था को संसार की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करना। वैश्वीकरण क्या है आप देख लीजिए, दिया है संसार की जो अर्थव्यवस्था है पूरे संसार के उसके साथ एकीकृत करना। इस प्रक्रिया के अंतर्गत सामान और पूंजी सहित सेवाएं, श्रम और संसाधन एक देश से दूसरे देश को स्वतंत्रता पूर्वक पहुंचाए जा सकते हैं। घरेलू और एक मिनट, बाह्य प्रतिस्पर्धा के लिए बाजार प्रक्रिया के व्यापक उपयोग और विदेशी निवेशकों और तकनीकी पूर्तिकारों के साथ प्रभावी संबंध को सुसाध्य बनाकर वैश्वीकरण को आगे बढ़ाना है। भारतीय संदर्भ में इसका अर्थ क्या है? देखिए, वैश्वीकरण का भारत में आर्थिक क्रियाओं के विभिन्न क्षेत्रों में विदेशी कंपनियों को पूंजी निवेश की सुविधा उपलब्ध कराकर विदेशी प्रत्यक्ष निवेश के लिए अर्थव्यवस्था को खोलना, यानी हम अपने देश की अर्थव्यवस्था को विदेशी जो पूंजी है उसके लिए उदारीकरण, उदार बनाना और इसके अलावा भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों के प्रवेश पर लगे प्रतिबंध को ख़त्म करना, ये औद्योगिक नीति के का ही एक भाग है। इसके अलावा भारतीय कंपनियों को देश में विदेशी कंपनियों के सहयोग से उद्योग खोलने की अनुमति प्रदान करना और पहले शुल्क दर से मात्रात्मक प्रतिबंधों में कमी लाकर बड़ी मात्रा में आयात उदारता कार्यक्रम को कार्यान्वित करना। तो ये था बच्चों ये ये अध्याय निर्माण उद्योग से संबंधित मुख्य उद्योग कौन-कौन से हैं और अगले वीडियो में आपको मुख्य औद्योगिक प्रदेश कौन-कौन से हमारे देश में हैं उन पर विस्तृत चर्चा की जाएगी। और आशा है कि इस अध्याय में और इस वीडियो में, इस अध्याय के इस वीडियो में आपको जो मुख्य उद्योग हैं, उद्योगों के स्थापित होने के कारक जो आपको बताया गया समझ में आ गया होगा। और अगर नहीं आया है बच्चों तो कोई बात नहीं, आप इस वीडियो को दोबारा देख लें, क्योंकि इसका विस्तृत अध्ययन नोट्स बना के नहीं किया जा सकता। बिना आपको बुक के अध्ययन के अगर आपको करा दिया जाए नोट्स बनाकर छोटा सा दो पेज का, तो शायद आपको उन बातों की विस्तृत जानकारी नहीं हो सकती है। तो मिलते हैं इस अध्याय के अगले वीडियो में, जिसमें आपको इसी अध्याय के जो महत्वपूर्ण औद्योगिक प्रदेश हैं उन पर चर्चा की जाएगी। तो तब तक के लिए बच्चों आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care.